साथ हैं बीकानेर से रोणक हैं अजमेर से मनबीर हैं बीकानेर सबसे पहले चलते हैं रोणक आपके पास आना चाहेंगे सर हदिस दिला किस तड़िके से इस वक्त अलइट मोड़ पर है क्या कुछ जानकारी है बिकानेर पूरी तरह से चाक चौबंध है यह कह सकते हैं कि परिंदा भी अब जो है वो पर नहीं मार सकता गंगा नगर बिकानेर जैसल मेर और साजी साथ बार्ड मेर इन चारो जिलों में पूरी तरह से हाई अलर्ड कर दिया गया है और चाक चौबंध कर दिया गया है अगर मैं बात करूँ बीकानेर की तो यहां पर कुछ फेक कॉल्स जो है लगातार मिल रहे है और उन फेक कॉल्स की वज़े से जो है काफी पुलिस के सामने एक चुनौती खड़ी हो गई है कि सेना के मूवमेंट्स की जानकारी जो है उन फेक कॉल्स की जरिये मांगी जा रही है खास्तार पर बात करूँ खाजू वाला सबसे सवेदर्स की इलाका है जब पिछले युद के दौरान जब कारगिल युद हुआ था तब सबसे ज़ादा इन्हीं इलाकों में जो है सेना का मूवमेंट्स देखा गया था और अब जिस तरह से रौनर्ट लेकिन एक खबर ये भी आई ये बीकानेर और आसपास के सरहदी जिलों से कि वहां पर धमाके की आवाज आ रही है लोग थोड़ा सहमे हैं हलाकि अलर्ट जारी किया गया है कि अगर ऐसी नीड होती है जरुत होती है तो आसपास के इलाकों को गाओं को खाली करवाए जा सकता है देखी संजय मैं आपको बताओं सबसे पहले जी मीडिया ने इस खबर के बारे में बताया था दर्शकों तक पचाया था क्योंकि जो बिकानेर के आई जी है बील मिना उन्होंने साथ तोर पर कहा था कि अनूबगड से सटे इलाकों में यानि जो विजेता चौकी उसके ठी पर के सुनाई दिये थे उससे कही ना के यह साब परतीत होता है कि जिस तरह से वाई उसेहना ने सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू किया उसके बाद पाकिस्तान पूरी तरह से बॉखलाया हुआ हुआ है उसकी बॉखलाट जो है वो सरत के उस पार साथ तोर पर देखाई जो कि यहां पर बडी संख्या में जो पाकिस tão होते हैं वो आते हैं उनको रोका गया है तब से हलात थोड़े और धार्मिक्ट तोर पर भी थोड़े कडवे होते जारें किया कुछ इस वक्त पूरी जानकारी और अजबे में सुरक्षा को लेकर अगर बात की जाे तो किस तर अगर अजवेर के अहलातों के हम बात करते हैं तो COC को अहत करने की कोशिश न करें यही वजह है कि राजस्थान के जितने भी बड़े धर्मिस्थलें वहां की सुरक्षा विवस्था को बढ़ाया गया है चाक्चाव बंद किया गया है अजमेर की चाहें दरगा की बात कर लेते हैं पुशकर की बात कर लेते हैं ये दोनों इस्थानों के उपर सुरक्षा विवस्था चाक्चाव बंद कर दी गई है साथी साथ जितने भी रहे हैं, वहाँ पर खुफिया तंतर को सतर्क कर दिया गया है, ताकि किसी भी तरह की नापाक हरकत अगर पाक के द्वारा की जाती है, तो उसकी पूरु सुचना जो सरकार है उसके पास हो, सेना है उसके पास हो इसके साथ साथ ही पूरे अजमेर की अगर हम बात करता है क्योंकि यहाँ पर पूरे दिन जाहिरीनों का आना जाना लगा रहता है देश भर से जाहिरीन यहाँ पर पहुंसते हैं एक अलग तरह का उत्सा लोगों में है भारतिये सैना के परती भारतिये सैना के शौरे के परती मुंबई से आया हुआ ये एक परिवार इस समय हमारे साथ में है ये भी कुछ कहना चाहेंगे क्या कहना चाहता है भारतिये सैना के लिए कि आज शायद सबसे ज़्यादा जरूरक भारतिये सैना को इस बात किया है कि वो सरत पर डटे हैं और उनके पीछे 125 करोड का जो देश ह वो खड़ा रहे सर हमें तो बहुत खुशी हो दिये कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर घुस कर बं छोड़ा और इतनी खुशी हो दिए कि हम लोग बता नहीं सकते बसमन के लिए अपनी जो सेना है अपनी जो नौजवान उनके लिए मने दो लाइन लिखा हूँ तो मैं ग खड़े खड़े सीने पर खाते हैं गोलियां जो हो चुके शई उन पर लाखो सलाम मेरा भारत महान मेरा भारत महान दिया जाएगा क्योंगे पाकिस्तान को भी यह समझ में आ गया है कि भारत से लड़ना या फिर आख दिखाना इतना आसान नहीं है है वहीं राजस्तान के सरहदी आलाकों में हाई अलर्ट जारी हुआ है बिकालेर में गाउं से शहर तक हाई अलर्ट मोड पर इस वक्त है सुरक्षा एजंसियों से लेकर पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद है हर्द एक संदिक दगतिविदी पर पहनी नजर है और सरहदी सीमा को सील कर दिया गया है ताकि कोई भी हरकत यहाँ पर होती है तो पुलिस के नगरानी में सेना के जवानों के नगराने में हो राजस्थान के सरहदी इलाकों में अलर्ट संदिक दिगतिविदियों पर रखे रही है नजर बीएसएप समेट तमाम एजनसियां अलर्ट पर बॉर्डर के इलाकों को किया गया सी भारत की एर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान तिल मिलाया हुआ है तनाओ के बीच राजस्थान के सरहदी इलाकों में हाई अलर्ट कर दिया गया है पुलिस बीएसप समेट तमाम सुरक्षा एजनसियों को अलर्ट मूट पर रखा गया है राजस्थान के इंटरनेशनल बॉर्डर पर सुरक्षा पूरी तरह से अलर्ट पर है पूरे इलाकों में पुलिस की पेट्रोलिंग की जा रही है राजस्थान के चार सरहदी जिले बिकानेर, श्री गंगानगर, बाड मेर और जैसल मेर की 1037 किलोमीटर की सरहद को पूरी तरह से सील कर दिया गया है श्री गंगानगर के अनूप गड़ इलाके में पाकिस्तान की तरब से धमाकों की तेज आवाजें भी सुनी गई है एर स्ट्राइक के बाद बियासा पूरी तरह से अलर्ट है उधर खबर ये भी है कि फेक कॉल्स के जरीए सेना की गतिविदियों की जानकारी लेने की कोशिश भी की जा रही है जिसकी चांच की जा रही है राजस्तान के बॉर्डर का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान से जुडा हुआ है लिहाजा सरहदी इलाकों में सुरक्षा एजिंसियों को अलर्ट कर दिया गया है हलांकि सुरक्षा एजिंसियों ने किसी भी तरह की पैनिक स्थिती से इंकार किया रौनक वियास जी मीडिया पिकाने